क्या आपका रात के वक्त तीन चार बार वीर्यनाश हो जाता है और जिस दिन खुद को कंट्रोल करते हो उस दिन स्वप्न दोष होता है? तो आज हम लोग इसका जड़ से सॉल्यूशन निकालेंगे। रात के वक्त अगर वीर्यनाश होता है तो इसके असली कारण को समझना पड़ेगा। रात में इंसान क्या खाता है, कितने बजे खाता है और किस भावदशा में खाता है, इसका गहरा संबंध जुड़ा है वीर्यनाश से। मान लो एक 18 साल का लड़का है, उसके डिनर को पूरा होने में 10 बज जाते हैं, लेकिन सोने की आदत है रात 12 बजे। तो सवाल ये है कि वो लड़का इन दो घंटों में क्या करेगा? वो पेट भर के खाना खा चुका है और अब ऊर्जा उसके मूलाधार में इकट्ठा हो रही है। सुबह से लेकर शाम तक तो वो मेहनत करता है बोल के अत्यधिक ऊर्जा किसी अच्छे काम में खर्च हो रही है, लेकिन रात के वक्त वो उस एक्सेस एनर्जी का करेगा क्या? उसने खुद से अपने लिए मुसीबत तैयार की है। इसलिए पुराने जमाने के ऋषि मुनि शाम ढलने के बाद अन्न का एक दाना नहीं लेते थे। दोस्त, अगर आप चाहते हो कि रात के वक्त वीर्यनाश और स्वप्न दोष ना हो तो जितनी जल्दी हो सके डिनर किया करो। सात बजे तक अगर कर पाओ तो उत्तम रहेगा। अब ये बंदा जो पेट भर के खाना खा चुका है और बिस्तर पे लेटे लेटे मोबाइल चला रहा है, इसकी बॉडी चाहती है रिलैक्स करना, लेकिन ये तो अभी सोएगा भी नहीं। तो रिलैक्स करने के लिए अब ये गलत तरीकों को अपनाएगा, अश्लील चीजें देखेगा डोपामिन के लिए, अभद्र चैटिंग करेगा। अब होगा ये कि इसकी जो एक्सेस ऊर्जा है प्लस इसने जो देख लिया वो इसको मजबूर करेगी हस्तक्रिया करने पे। मान लो किसी तरह उसने कंट्रोल भी किया तो उसका स्वप्न दोष हो जाएगा, क्योंकि उसने अश्लील चीजें तो देखी हैं, साथ में डिनर लेट करने की वजह से भोजन ठीक से पचा भी नहीं है। सुबह के समय वात का प्रकोप सबसे ज्यादा होता है, तो उस लड़के के गुदा इंद्री के पास इस अधपचे भोजन से इतना प्रेशर बनेगा कि बिना अश्लील सपने के भी वीर्य निकल जाएगा। ये अपने आप में बहुत बड़ा कारण है स्वप्न दोष होने का। आने वाले कुछ वीडियोस में और डिटेल में बात करेंगे इसको लेकर। और ध्यान रहे, अगर आपका कभी-कभी स्वप्न दोष हो जाता है तो इससे आपका brahmacharya नहीं टूटता। जैसे जैसे brahmacharya का पालन करते जाओगे आपको याद भी नहीं रहेगा कि आखिरी बार स्वप्न दोष कब हुआ था। telegram का लिंक आपको मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। हमारे साथ जुड़िए, मिलकर brahmacharya का पालन करेंगे। शेयर कीजिए इस वीडियो को एक ऐसे इंसान के साथ जो रात में कंबल के अंदर घुस के अश्लील चीजें देखता है, ताकि उनकी भी मदद हो सके।